नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अर्चना और आप देख रहे हैं ड्रीम पफ। तो ड्रीम पफ की रसोई आज आपके लिए लेके आई है मैंगो केक की रेसिपी जो कंप्लीट eggless है और मैं इसे कट करके आपको दिखा रही हूँ कि ये कितनी सॉफ्ट है। इसकी तीन लेयर में मैं कट लगाने वाली हूँ और एकदम प्लेन वाटर से सोकिंग करूँगी। तो आप भी इस तरह की सॉफ्ट स्पॉन्ज को घर पर तैयार कर सकते हैं, एक अच्छे फ्रेश केक को घर पर तैयार करके इंजॉय कर सकते हैं। यहाँ मैंने प्लेन वाटर से इसकी सोकिंग कर ली और अब इसमें मैं क्रीम की एक पतली सी लेयर चढ़ाने वाली हूँ। तो आज जो मुझे ऑर्डर मिला था वो बड़े दिनों बाद मुझे ऑर्डर आया। बहुत कम ऑर्डर मैं लेती हूँ, ले भी नहीं पाती हूँ और आता भी बहुत कम है, तो दोनों ही बातें हो जाती है जिसकी वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाती हूँ। तो जो कुछ मेरे रसोई में पकता है मैं उसका शॉर्ट बना करके अपलोड कर देती हूँ। तो यहाँ इस तरह से क्या किया है मैंने कि टॉप वाले लेयर को पलट करके ले लिया और जो गैप बन जाता है एक, तो उसको हम क्रीम से फील कर लेंगे इस तरह से। और एक्चुअली हम लोग जब हाफ के जी केक बनाते हैं तो 200 ग्राम या 180 ग्राम प्रीमिक्स के साथ तैयार करते हैं। यहाँ मैंने होममेड प्रीमिक्स लिया है और 200 ग्राम से थोड़ा सा ज़्यादा, दो चम्मच ज़्यादा ले लिया है और उसे मैंने कढ़ाई में बेक कर लिया एक कप दूध के साथ और दो चम्मच गया था sunflower oil और कुछ ड्रॉप गया था mango aroma. तो इस तरह से मेरी मैंगो स्पॉन्ज तैयार हो गई कढ़ाई में। कुल 40 मिनट आज मुझे लगा इसे बेक करने में। फिर एक घंटे के लिए मैंने इसे ठंडा होने छोड़ दिया। तब तक मैं घर के काम करने लगी क्योंकि आज ही मैं बाहर से लौटी थी, तो इस वजह से मुझे खाना भी पकाना था जल्दी जल्दी। जब तक मेरा केक स्पॉन्ज ठंडा हो रहा था तो मेरा खाना हो गया तैयार। इसके बाद मैं आ गई अपने केक को बनाने में, लग गई केक को बनाने में। यहाँ मैंने क्या किया है, क्रीम लिया था साढ़े तीन सौ ग्राम और उसे अच्छी तरह से बीट कर लिया और इसके बाद उसमें mango aroma का यूज़ किया है मैंने और इसे इक्वली स्प्रेड कर लेना है। दो piping bag को मैंने तैयार किया है, एक में टू एफ नोज़ल डाला है और एक में वन एम नोज़ल डाला है। तो इन दोनों नोज़ल से आज मैं आपको फ्लावर बनाकर दिखाने वाली हूँ। तो बहुत ही इजी सी केक रेसिपी लेकर के मैं आपके सामने हमेशा आती हूँ, जो कोई भी घर बैठे बिना किसी ट्रेनिंग के बना सकता है। और यहाँ इस तरह से जो टॉल केक वाली मेरे पास पास कार्ड थी उसी का मैंने फिर से इस्तेमाल किया क्योंकि इसका इफ़ेक्ट मुझे काफ़ी पसंद है और जिन लोगों को मैंने दिया उन्हें भी बहुत पसंद है। यहाँ ऊपर में जो एक्स्ट्रा क्रीम दिख रहा है उसे काट लेंगे हम इस तरह। अगर आप पैलेट नाइफ से कर सकते हैं तो ठीक है। मैंने यहाँ पर एक प्लास्टिक काट लिया है, उसी से कर रही हूँ। घर में पड़ी हुई ढेर सारी फाइलें होती है, उसका आप कट लगा करके केक मेकिंग में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ एक्स्ट्रा क्रीम को हटा लिया है मैंने कंप्लीट। अब इसमें क्या करना है, जो मैंने piping bag रखा है उसे पहले तो कुछ रोसेट तैयार करने वाली हूँ और मैं मैजिक फ़ूड कलर का यूज़ करते हुए मैंने थोड़ा सा ब्लू कलर बना लिया है, ब्लू कलर वाली क्रीम ले ली है और इस तरह से मुझे रोसेट तैयार करना है किनारों में। और यहाँ मेरा क्या हुआ, piping bag थोड़ा सा फट गया, तो इस तरह से जो आपको धारी एक लड़ी निकला हुआ निकल दिख रहा होगा तो वो <laughs> आ गया इफ़ेक्ट। फिर मैंने सोचा अब क्या करूँ, मेरी तो पूरी केक ही बर्बाद हो जाएगी, कोई नहीं। फिर मैंने बाद में इसे नाइफ़ से हटा लिया। तो ऐसा जब हम होम बेकर काम करते हैं तो कुछ ना कुछ गड़बड़ियाँ होती रहती है, क्योंकि वो जो आप बेकरी शॉप में देखते हैं उस स्पीड में हम होम बेकर काम नहीं कर पाते हैं, क्योंकि बेकरी शॉप में सौ डेढ़ सौ केक तैयार होता है दोस्तों, और घर पर बड़ी मुश्किल से हमें एक आध ऑर्डर मिलती है। तो इस तरह से आज की इस ऑर्डर को मैंने कंप्लीट किया और यहाँ पर इसी तरीके से मुझे चारों बगल दे देना है फ्लावर को, और वेट भी साथ ही साथ करते जाना है। अगर आप मेरी तरह ऑर्डर लेते हैं तो साथ ही साथ आप काम करते जाएं और वेट भी करते जाएं, नहीं तो क्या होता है कई बार कम ज़्यादा थोड़ा हो जाता है। तो कई आपके जो क्लाइंट है वो तो मैनेज कर लेते हैं, लेकिन कई बार शिकायत भी आ जाती है। तो इस तरह का काम हमें बिल्कुल नहीं करना है। अगर प्रॉपर ऑर्डर चाहिए तो हमें काम तो अच्छे से करना होगा। और यहाँ पर मैंने नॉन एडिबल एक मेरे पास कार्टून थीम था जिसे मैंने स्टिक कर दिया और आज की ये केक बन करके रेडी है। मिलती हूँ मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में नई केक के साथ, तब तक के लिए।